अपने तमाम चुनावी रैलियों में मुस्लिम विरोधी बयान देने और मुस्लिमों की एंट्री अमेरिका में बंद करने की वकालत करने वाले Donald Trump के तेवर नर्म पड़ गए हैं। व्हाइट हाउस की रेस में संभावित रिपब्लिकन उम्मीदवार ट्रंप मुस्लिमों पर सवाल से किनारा कर रहे हैं। ट्रंप की प्रवक्ता की माने तो अब वो संभावित रिपब्लिकन उम्मीदवार हैं और अब वो गैर अमेरिकी मुस्लिमों के अमेरिका में एंट्री पर लंबे समय तक पाबंदी के पक्ष में नहीं है। पिछले दिनों चुनावी कैंपेन के दौरान ट्रंप ने बढ़ते आतंकवाद को लेकर अमेरिका में गैर अमेरिकी मुस्लिमों के लिए बैन को बयान दिया था, लेकिन अब वो इस बयान पर टिप्पणी करने से बच रहे हैं। आपको बता दें कि पिछले साल दिसंबर में कैलिफोर्निया के सैन बर्नार्डिनो में एक हमले के दौरान 14 लोगों की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी, जिसके बाद ट्रंप ने मुस्लिमों को अमेरिका में एंट्री पर बैन की बात कही थी। ट्रंप के इस बयान का उस समय जोरदार विरोध भी हुआ और ट्रंप से अमेरिका के कट्टर समर्थक जॉर्डन के किंग अब्दुल्ला सेकेंड और मलाला यूसुफजई की एंट्री पर सवाल पूछा गया। इन सवालों का जवाब देते हुए ट्रंप के तत्कालीन कैंपेन मैनेजर कोरी लेवेंडोस्की ने कहा कि बैन सभी पर लागू होगा, यही नहीं टूरिस्ट और प्रवासी वीजा चाहने वाले मुस्लिमों पर भी लागू होगा। लेकिन अब Donald Trump का मुस्लिमों को लेकर सख्त तेवर ढीले पड़ते दिख रहे हैं। अब इनके कैंपनरों की ओर से जानकारी दी जा रही है कि पाबंदी के दायरे से एथलीटों और दुनिया के बड़े नेताओं को बाहर रखा जाएगा, यानी उन पर पाबंदी लागू नहीं होगी। NMF news की रिपोर्ट।